भारतीय टीम का West Indies दौरे के लिए सिलेक्शन हुआ। उस सिलेक्शन में काफी सारी चीजें थी जहां पर चेतेश्वर पुजारा ड्रॉप्ड थे, लेकिन एक चीज जो ऐसी थी वहां पर मोहम्मद सिराज के साथ साथ भाई मोहम्मद शमी को रेस्ट दिया गया था। सिराज को तो टीम में रखा गया था लेकिन मोहम्मद शमी को रेस्ट दिया गया था। उसके साथ भाई जिस गेंदबाज का यहां पर चुनाव हुआ था वो काफी इंटरेस्टिंग था। यहां पर चुनाव हुआ था भाई ओडीआई और टेस्ट क्रिकेट के अंदर नवदीप सैनी का। नवदीप सैनी आप लंबे समय से नाम सुन रहे होंगे, लेकिन इस गेंदबाज के बारे में आप कितना जानते हैं ये थोड़ा सा सवाल है। आप इस गेंदबाज को कितना जानते हैं? आप जानते हैं कि भाई ये आरसीबी से ताल्लुकात रखता था, ये फिर उसके बाद राजस्थान की टीम से गया, भाई ये ऑस्ट्रेलिया के अंदर गया था, लेकिन इन सब की पीछे की कहानी क्या है, कहां से ये कहानी शुरू हुई थी, कैसे गौतम GAMBHIR के एक आइडिया से गौतम GAMBHIR इस खिलाड़ी के लिए लड़े थे और गौतम GAMBHIR के इस खिलाड़ी के लिए लड़ने के चक्कर में गौतम GAMBHIR ने अपनी भाई कप्तानी गंवा दी थी, अपनी जगह गंवा दी थी, अपने कोच से लड़ गए थे। उसके बाद एक गेंदबाज ने इनका नाम इनको गेंदबाजी करते हुए देखा था, उसके बाद इनको सीधा उठा के ACADEMY के अंदर डाला था। ACADEMY तक जाने के लिए इनके पास पैसे नहीं थे, गमले से ये गेंदबाजी करते थे, इस गमले को स्टंप्स बनाकर घर में गेंदबाजी किया करते थे। तो भाई इन सब के बारे में आपको जानकारी देगी ये वीडियो, एंड तक इस वीडियो को देखिए और आगे जानते हैं भाई नवदीप सैनी की पूरी कहानी। नेहरा जी ने पहचाना, आईपीएल का टिकट दिलवाया, बल्लेबाजों का इस गेंदबाज को देख जी घबराया, West Indies का सर चकराया, बल्लेबाजों पर नहीं करता कोई रहम, West Indies दौरे पर सिराज का साथी है ये अहम, बल्लेबाजों की छाती पर करता है वार, लंबे कद तेज गेंदबाजी से करेगा West Indies पर प्रहार। सपने पूरे उनके होते हैं जिनके सपनों में जान होती है, जिसे पूरा करने के लिए साधनों की नहीं हौसलों की जरूरत होती है, जिसे दिल्ली के बॉलर नवदीप सैनी ने सच करके दिखाया। बचपन में बॉलिंग प्रैक्टिस करने के लिए उनके पास कोई साधन नहीं था, उन्होंने पौधे के गमलों को ही स्टंप बनाकर प्रैक्टिस की और आज टीम इंडिया का स्टार गेंदबाज बन गए। नवदीप सैनी का जन्म 23 नवंबर उन्नीस सौ बानवे को करनाल हरियाणा में हुआ था। उनके बचपन में ही क्रिकेट खेलने का बहुत शौक था, खासकर उन्हें बॉलिंग करना बहुत ही ज्यादा पसंद था। नवदीप ने छठी क्लास से क्रिकेट खेलना शुरू कर दिया था। उनकी क्रिकेट के लिए इतनी दीवानगी थी कि वो घर के बाहर दोस्तों के साथ क्रिकेट खेला करते थे और घर के अंदर गमलों के साथ। चौंकिए मत, दरअसल फूलों के गमलों को वो स्टंप बनाकर बॉलिंग प्रैक्टिस किया करते थे, जिससे गमलों के पौधे तितर बितर हो जाते थे। और जब शाम को उनके पिता अमरजीत सैनी घर आते थे तो उन्हें डांट पड़ती थी। यह रोज का किस्सा यानी कि रोज की दिनचर्या में ये चीज जुड़ गई थी। वह मिचेल स्टार्क और ब्रेट ली को अपना बॉलिंग आइडल मानते हैं। नवदीप सैनी भारतीय टीम के उन गेंदबाजों से हैं जो लगातार 145 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से गेंदबाजी कर सकते हैं। इतनी प्रतिभा होने के बावजूद नवदीप सैनी पैसों की कमी होने के कारण कोई भी ACADEMY ज्वाइन नहीं कर पाए थे और मौज मस्ती में क्रिकेट खेलते रहे थे। तब उन पर भाई दिल्ली के एक तेज गेंदबाज सुमित नरवाल की नजर पड़ी। नरवाल ने नवदीप सैनी की काबिलियत को पहचाना और दिल्ली में पहली बार क्रिकेट ACADEMY में एंट्री दिलवाई।
फिर एक दिन नवदीप सैनी की मेहनत और किस्मत दोनों चमकी और उस ACADEMY में उन्होंने भारतीय क्रिकेट टीम का हिस्सा रहे gautamgambhir को नेट में प्रैक्टिस करने का जिम्मा मिला, जो उन्होंने वरदान साबित। नेचुरल टैलेंटेड NAVDEEP की बॉलिंग से gautamgambhir खूब प्रभावित हुए और उन्हें दिल्ली की टीम में शामिल करने के लिए दिल्ली के कोच केपी भास्कर से भिड़ गए। इससे अच्छा परिणाम तो नहीं आया और GAMBHIR पर चार मैचों का BAN लग गया और कप्तानी भी हाथ से चली गई। खैर, उन्हें चौदह सितंबर दो हज़ार पंद्रह को दिल्ली के विदर्भ के खिलाफ फर्स्ट क्लास मैच में उनको डेब्यू करने का मौका मिला, जिसमें उन्होंने दो अहम विकेट लिए। NAVDEEP अपनी गेंदबाजी से लगातार सबको प्रभावित करते रहे और फर्स्ट क्लास डेब्यू के चार साल बाद तीन करोड़ की बड़ी रकम में उन्हें आरसीबी ने आईपीएल में अपनी टीम में शामिल किया। पूरे सीजन NAVDEEP ने ग्यारह विकेट अपने नाम किए। अब आप सोचिए, जिस खिलाड़ी के पास स्टंप्स खरीदने के पैसे नहीं थे, वो, आ, गमले को स्टंप समझकर गेंदबाजी किया करता था, ACADEMY ज्वाइन, आ, ACADEMY ज्वाइन करने के पैसे नहीं थे, उस खिलाड़ी ने अपनी मेहनत से चार साल दो हज़ार पंद्रह के चार साल बाद दो हज़ार उन्नीस के बाद तीन करोड़ की महंगी रकम में आरसीबी ने अपनी टीम में इस खिलाड़ी को शामिल किया। और यहां पर नजर किसकी पड़ी थी? नजर पड़ी थी भाई आशीष नेहरा की। इसी साल NAVDEEP का एक और सपना पूरा हुआ और NAVDEEP को भारतीय टीम से बुलावा आया। बाईस जुलाई को West Indies के खिलाफ navdeep saini ने अपना ओडीआई डेब्यू किया। NAVDEEP को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दो हज़ार इक्कीस में भी लड़खड़ाती भारतीय गेंदबाजी में मौका मिला था और सीरीज में NAVDEEP ने अपने शानदार गेंदबाजी सबको प्रभावित किया था। अब साल दो हज़ार तेईस में कहानी एक बार फिर वहीं आ खड़ी है। एक बार फिर NAVDEEP का West Indies दौरे में भारतीय टीम के लिए सिलेक्शन हुआ है। अगर NAVDEEP को भारतीय टीम में अपनी जगह पक्की करनी है तो West Indies के बल्लेबाजों को डराना भी होगा, धमकाना भी होगा और सीरीज में तिरंगा भी फहराना होगा। आपकी क्या कुछ राय है इस पूरे, अ, navdeep saini की बायोग्राफी को लेकर? कैसा रहा है navdeep saini का पूरा सफर? कैसा लगा आपको gautamgambhir का इतना ज्यादा यहां पर इस खिलाड़ी के लिए खड़ा होना? आपको जो कुछ भी लगता हो हमें comment सेक्शन में comment करके जरूर बताएं।